पूर्णिंग एश्रेंट्स हाई हम अंकुस प्रमुर्पुरा आश्रे अबाव दिल्डाले तोड़े वी लेर्ण साइन्स और ग्लास पॉर आज हम सभी ग्लास पॉर के बच्चों के लिए साइन्स यानि विज्ञान की सुरुवात कर रहे हैं आवर फर्स्ट टॉफिक हाव आवर बड़ी वर्क्स हमारा शरीर कैसे काम करता है इसी के साथ हम आज साइन्स के चुरुवात करेंगे ट्रास पॉर्स के स्ट्ट्रेंट्स के लिए ठीक है लास पॉर ही नहीं वैसे बच्चे जो की अपने बड़ी के बारे में जाना चाहते हों चाहिए वह लास पॉर के हो तो उनको तो यह बहुत ज़्यादा जरूरी एक लास पॉर से नीचे या लास पॉर से उपर के हो सकते हैं अपने बढ़ी के बारे में ठीक है तो हम zeggen कि हमारा बडी कैसे काम करता है और और जानने से पहले हमको जाना है कि हमारे बडी के बारे में हम ले दा रहे हैं ओखहाँ से आया है सबसे हाएं को मैं आपको बता दू å exe के बारे में हुँंको जानता होणी चाहिए विज्ञान के बारे में हुमको जानना चाहिए सब्सक्राइब ह lodגल larger w trata कि थे मधारो the science is an intellectual and practical activity कि कॉंपेजिंग दा सिस्टेमेटिक स्टॉडी और स्ट्रॉक्चर एंड बिहेवियर ऑफ दा फीजिकल और नेच्टॉल वर्ड थू एग्शल्वेशन एंड एक्स्विमेंट कहता है कि विज्ञान जो है इंटर्लेक्ट्वल और प्रैक्टिकल एक्टिविटी से हमें सिस्टेमेटिक ज्यान लेता है यानि यथार्त रूप से हमको किसी भी चीज पर एक्स्रिमेंट करके उसके बारे में हमको ज्यान देने का काम विज्ञान करता है ठीक है आपका जो गुरुकुल आश्यवाल आपको लेना है और उस बुक को आप विद्धाले से आकर प्राफ कर सकते हैं इस बुक आपको विद्धाले ठीक है अब बात रहे हैं उनके भी कॉंटेंट में यह जरूर ही दिया गया होगा कि हमारा बॉड़ी कैसे काम करता है तो यहां मैं थोड़े क्लिए कॉंटेंट भ आप आगे बढ़ते हैं साइड्स के बारे में हाओ ने डॉंसे लौ साइग साइट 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 के कितने बांच है यह आगे हम देखते हैं How Our Body Works यह हमारा चैट्टर यहाँ से स्टार्ट होता है पर अगर हमने साइंस के बारे हैं पुर्चानकारिया लेवी विज्ञान के बारे हैं जान लिया और हम अपना चैट्टर स्टार्ट करते हैं How Our Body Works हमारा जो यह मानो सरीर है यह कैसे कार्ज करता है जो हमारा मानों सरीर है या कार्ज कैसे करता है इसके बादे में हम लोग जानेंगे तो आप देखते हैं कि हमारा जो बोडी कार्ज करता है वो अलग अलग और गेंस से बिलकर कार्ज करता है यानि कि इसमें बहुत सारे औरगेंस आते हैं जो कि हमारे बॉड़ी को काल्स करने में सहायता करते हैं बच्चों ध्यान देंगे यदि आपको औरडियो में प्रॉब्लम हो रहा हो सुनने में तो आप अपना एयरफोन यूज कर सकते हैं यूज करके आप असानी से औरियो को क्लियर रूप से समझ सकते हैं ठीक है चलिए हम ध्यान देते हैं जो हमारा बॉड़ी काम करता है वह और ये के हैल्थ से मिलकर वर्क करता है तो उसमें हमारा दो टाइक सका है एक होता है मतलब ऐसे तो हमारे बोड़ी में बहुत सारे ऑर्गेंस हैं है लेकिन एक हैसे जो की जिन्हें हम देख सकते हैं जिन्याव अपने आपकों से देख सकते हैं आपको पता होगा ज़रूर आपको जाना चाहिए कि हमारे सेंस ओर्गेंग दाई, यह जो है आपको देख सकते हैं तो यह जो क्या खालाते हैं एक्स्टर्नल औरगेंग का लागते हैं अगला आता है वाट इन्टर्नल और इंटर्णल और इंसाइब दा बड़ी फार एक्जांपल दाहर्ण लंग्स अंड इस्टॉम इस वी चैनल सी दिन काता है कि कुछ ऐसे यह सकते हैं तो बैसे alin gaat है चाहिए तो फिर आप वीडीयो पॉसको पॉसकर पेसको जाए चाहिए ऊजभra सभाई जाता हूं wide और यह एक नहीं कि इसके पास भी पढ़ने जा रहे हैं इंटर्णल और तो जान देंगे और जाने के बारे में और फिर आपनों कुछ मेजर और सिस्टम भी जाने में ठीक है तो आप इसको नूट कीजिए अच्छे से चलिए यहां बच्छों तो मुझान देंगे और गन सिस्टम के बारे में यादि कि आपर बडी वर करता है हम यह बडी जो है तो तरह के और यह मिलकर वर करता है अब और शेश्टम क्या है करता है कि यह ग्रूप और डिफरेंट और इंस जानते हैं मेजर औरियन सिस्टम यादि जाहते हैं जैसे कि सबस्क्राइब आता है एसकेलेटल सिस्टम के बारे में जाहते हैं गीव सेट कि और अध्य कि जो हमारा सिस्टम कामकाल तंत्र यानि जो भी हट्डिया नहीं होती है अगर बोड़ी वो सब्सक्राइब नहीं बिलता है यह जैसे आप देखते हो यह गार अगर किसी का हाथ तूट गया है तो वह उस हाथ से वर्ग नहीं कर पाता है उसको उठा नहीं पाता हाथ तो ऐसी रहता है लेगि उसका बोन टूट जाता है पैर तो नहीं होते हैं तो फिर हावारा बोड़ी वर्ग करने में असमध हो जाता है उसको सपोर्ट नहीं मिलता है काम करने का ठीक है तो यह सब से पाला है यह स्कैलेटल सिस्टम जो कि हमारे बोड़ी को सेप और होड़ी अगला है मौक्तितर सिस्टम यानि एक स्कैलेटल सिस्टम और मौक्ति बोड़ी मूवमेंट तक है जैसे कि चोटा बच्चा जो अभी जनल लेता है वो नहीं चल पाता है क्योंकि उसके मुखल्स तो होते हैं देकि उसके मॉसंल्स उस तरह से बिल्ड़प परणा शुरू कर देता है तो यह उसका मुश्चिल सिस्टम होता है अगला है डाइस्टिव सिस्टम डाइस्टिव सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे और अगर आप पूपमेंट बिना किये हुए तो जीवित रह सकते हैं इस दोनों में थोड़ा बहुत कमी में इन कि disability वर्यक्त करता है तो उसको यह क्या करता है च्टे छोटे च्टुड़ो में समयnow मैं तकर च्टा च्ट्टे बदद्चा म 150 गश्टीव में डिच्रा लिकर में लुक्त उ फूर्म में इसको कर सकते हैं कि क्या वर्ख है यह सब आगे पढ़ने वाले ठीक है इसमें यहां मुझ से लेकर और जब खाना बोजन हमारा पज़ जाता है तक तक हम लोग ब्रीफ जानका लियां लेंगे ठीक है कि चलिए अगला आता है रेस्पाइरेटियर सिस्टम भी कुछ इसी तरह का सिस्टम है कि इसके बिना भी आपका जीवन संबाब नहीं है तो मतलब क्या होता है यह जानना हम पालें जरूरी है फिर आप समझ हाएंगे तो सांस लेना तो जो हमारे सांस लेने में सहायक होते हैं उन्स अभी और इसका स्वमूः स्टाइर्टी सिस्टम कहलाता है ठीक है भ्यान से समझते चलीगा मैंने वराइस करती आपका वर्ट है उसको मैंने एक ग्राफ में लिए प्रयास किया सब्सक्राइब करता है सब्सक्राइब करता है यह पढ़ेंगे लेकिन आपको अभी इस प्लास में नहीं पढ़ना है आगे हमनों क्लास में ठीक है कि आगे होता है एक्स क्रिटरी सिस्टम जानि की रिमूव बेस प्रोडक्ट फ्रॉम्त भॉडी यह सिस्टम है यह हमारे बॉडी के वेस्ट वेस्ट क्या होते हैं वेस्ट का मतलब हुआ कि जैसे हम जो भोजन करते हैं कुछ भी हम खाए तो जब भी हम भोजन कर लिए तो वह सारा भोजन जो हम किये हैं उसका पूरा-पूरी 100% हमारा बडी परियोग नहीं करता है असलों अधर क्लिए मझें तुष्टा बडी वह बात नहीं है। वह से बाड़ी आपने यूज की जो भी आपको जो भी उसके यूज का प्रोटीन हुआ कार्गोराइड़ हुआ जो भी उसके यूज का उसमें मिला उसको फिल्टर कर देता है और उसमें हम कुछ ऐसा भी तो जो भी वह विस्ट को छोड़ दिया वह उसका जो भी पार्ट सो फिल्टर करके छोड़ दिया जो बड़ी के काम का नहीं है वह हमारे बड़ी पार्ट से रिवूब हो जाता है बाहर हो ठीक है अबना आता है नर्वस सिस्टम का है नर्वस सिस्टम का क्या परियोग है नर् प्रेटिविटी जोली नुर्ण भी है यह पुर्ण पार्ट वुह उस्टिवर बॉड़ी और वह सब्सक्राइब नुर्ण करता एक दुद्ध लिए और वारी प्रण भुड़ी को सब्सक्राइब करता है जैसे हम यहां खड़े हैं और थोड़े तक खड़े रहने गवाद हमको यहां एक मच्छर ने काटा तो मच्छर ने जैसे ही काटा तो यहां मच्छर काटा तो इस information को यह हमारे brain तक पहुंचाता है और हमारा brain इस हाथ को फिल से वह यह जो काम होता है और इसका काम जो है तो इस सारी जो मेजर और इस सब्सक्राइब के बारे में ब्रीफ जानकारियां लेगी हैं तो इस प्लास में दोनों के बारे में कैसे इसका क्लास होता है आज मैं सिर्फ आपको इंट्रोड़क्शन बताया आपने बड़ी के बारे में और नेक्ट्स क्लास में मैं लेकर आओंगा ब्रीफ जानकारी थोड़ा ज़्यादत समय लेकर आएंगे आप लोग और अपना नोट्स खरीद दीजिए नोट्स बाराने स्टार्ट कीजिए क्योंकि आपके क्लासे रेगुलर चलेंगे गुरू कुड़ावाश्य बाल बिद्द पुरा भूख तो आपको रेंट करना ही पड़ेगा और जैसे दैसे करके आपको भूख उपलब्ध कराने के लिए प्रती दिल प्रयास कर रहा है और बुक्स आपको जल्दी ही मिल देंगे ठीक है तो आप लुगाकर इसको सम्पर्णर के बुक्स ले लिए और उसके बाद अपने मात्यमिता का नाम रौसन कीजिए ठीक है और अपने उन दोस्तों तक भी पहुंचाईए जो की लॉक्डाउन वे फसे में हैं और अपने गुरू से दूर है अपने स्कूल से दूर है पढ़ने नहीं जा पा रहे हैं उन तक यह वीडियो को आप जरूर पहुंचाई ठीक है तो यह साथ बोलिये घर पे रुखेगा इंडिया पढ़ेगा इंडिया थैंक्यू वे नाइस टीए